नमस्कार, मैं फिर आपके सामने हाजिर हूँ राजधानी की धरना स्थल की खबरें लेकर के। जैसा कि आप खबरें देखते हैं और आपका बहुत सारा प्यार भी हमें मिलता रहता है और हमें उत्साह भी मिलता रहता है आपकी लड़ाई लड़ने के लिए। जैसे कि आपने मदरसा आधुनिकीकरण एकता का संगठन का एक धरना देखा था, हम आपको पहले भी खबरें में अपने दिखा चुके हैं और आपको हर बार यही चीज़ दिखाते हैं कि किन समस्याओं से लोग जूझ रहे हैं, कहाँ कहाँ से लोग धरना स्थल पे आकर के सरकार से अपनी मांग रख रहे हैं, लेकिन फिर भी सत्ताधारी सरकार जो है वो जागने के लिए राज़ी नहीं है। और उसी तरफ जो पूर्व मंत्री हैं सपा के, वो आए हैं सुध लेने मदरसा शिक्षकों की। देखिए हमारे संवाददाता विक्रम की एक रिपोर्ट।
Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं पिछले छः दिनों से मदरसा आधुनिकीकरण शिक्षकों का एक प्रदर्शन चल रहा है अपनी मांगों को लेकर। कई बार सरकार से गुहार लगा चुके हैं, लेकिन अभी तक किसी तरह की कोई सुनवाई नहीं हुई, किसी तरह का कोई प्रशासनिक अधिकारी अभी तक इनकी सुध लेने नहीं आया। इनकी ये मांग है कि इनका जो वेतनमान, जो भी लभ्यांश जो भी है, चौंतीस महीनों से रुका हुआ है, अभी तक नहीं मिल पाया, जिस वजह से इनका परिवार, इनका जो भी रोज़मर्रा का कार्य है कार्य है वो रुका हुआ है, बाधित है। ये जानते हैं इनकी समस्या कि क्या प्रमुख मांगों को लेकर आज ये लोग धरना दे रहे हैं पिछले छः दिनों से। जी, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रवीण कुमार तिवारी है।
जी।
मैं मदरसा जामियत सुहालियात निस्वा डेरवा प्रतापगढ़ से हूँ और मैं यहाँ पर लगातार छः दिनों से इस धरने में आया हूँ और सरकार के केंद्र सरकार चौंतीस महीने का और राज्य सरकार के नौ महीने का मानदेय हमें अभी तक नहीं मिला है।
जी। जी।
हम कैसे अपनी ज़िंदगी बसर करें, कैसे अपने बच्चों को ज़िंदा रखें, क्या खिलाएं, क्या पिलाएं, और सरकार हमसे चाहती है कि हम काम भी करें और हमें कुछ वो दे भी ना।
जी।
तो बताइए आप, ये कैसे चलेगा?
बिल्कुल। तो चौंतीस महीने से किस तरह से घर परिवार चला रहे हैं आप लोग?
स्कूल के बाद हम ट्यूशन पढ़ाते हैं।
जी।
अगर हम ट्यूशन ना पढ़ाते होते तो आज हो सकता है हम यहाँ पे खड़े भी ना होते।
बिल्कुल।
और जिस तरह से हम अपने जीवन को जी रहे हैं या बिता रहे हैं, हमारी जगह कोई चौंतीस महीने नहीं, केवल चार महीने तनख्वाह ना मिले, वो जी के दिखा दे, वो चाहे कोई भी राज्य सरकारी हो या केंद्र सरकारी हो।
जी। तो क्या कहेंगे सरकार से, क्या गुहार लगाते हैं सरकार से?
अब हम यही इतना चाहते हैं कि पहले तो हमारा जितना भी ये वेतन बाकी है चौंतीस महीने का, वो हमें मिले।
जी। जी।
और वो कैसे मिले, क्या है वो, वो अधिकारी जाने या सरकार जाने, क्योंकि हो सकता है हमारा पैसा आता हो पर किस बंडर बाट में ये पैसा सारा चला जाता है।
जी। तो क्या दिक्कतें आ रही हैं जिस वजह से आप लोगों का जो बाकी है, जो भी वेतनमान बाकी है, क्यों नहीं दिया जा रहा है? क्या कभी जानकारी मिली इस तरह की, कभी आपने कोशिश की?
जी हाँ, जानकारी मिलती है।
जी।
हमारे ज़िले से और प्रदेश स्तर से कि हमारा पैसा कभी आता है तो वो अन्य मदों में खर्च हो जाता है और कभी अगर कोई हाँ नहीं, हमारे तक बिल्कुल नहीं पहुंच पाता।
जी। जी। अन्य मदों में मतलब आप लोगों के लिए आता लेकिन आप तक नहीं पहुंचा जाता। जी।
और उसके बाद या कभी बजट दिया भी गया तो बजट आके हमारा यहाँ पे प्रदेश में रुक गया, या प्रदेश से यूजाइट को या कुछ भी कोई भी ऐसा कोई सरकारी अड़चन या कोई कागजात के अड़चन को लेके ये आपकी कमी है, इस कागज़ को पूरा करके लिए मतलब इधर से उधर दौड़ाया गया और उसके बाद निकलता रिजल्ट ज़ीरो है। पर मैं ये कहना चाहता हूँ, कारण जो भी कुछ हो, ये चाहे ये गवर्नमेंट चाहे ये अधिकारी चाहे, तो ये कारण ये 24 घंटे में हल हो सकता है अगर उन्हें देना है तो। हाँ, नहीं देना तो बता देना कि हम नहीं देंगे, हम भी अपना ये सब छोड़ छाड़ के कुछ और भी काम करें। पर हमें सरकार से बस यही गुजारिश है कि कैसे भी करके वो अधिकारी का सहयोग लें या हमारा सहयोग लें या सरकार का सहयोग लें, हमारा ये बकाया वेतन जल्द से जल्द रिलीज़ करें, नहीं तो आगे इसके लिए क्या खामियाजा होगा वो सरकार खुद समझे।
ठीक है, ठीक। तो जो आइए अभी हम बात करेंगे जो नेतृत्व करता है इनके, उनसे भी जानते हैं कि किस तरह से मुख्यमंत्री से वार्ता हुई थी और क्या जवाब दिया था मुख्यमंत्री ने इन लोगों को।
खड़े रहो, यहीं पे खड़े रहो, ताकि ये ना हो कि ताकि लगे कि वो लोग बोल रहे हैं।
ये बताएं, किस जब वार्ता हुई थी आप लोगों की मुख्यमंत्री से तो क्या जवाब मिला था?
जवाब यही कि काम हो रहा है।
जी।
काम तो पिछले तैंतीस महीनों से होता चला आ रहा है। बस सिर्फ यही सुन सुनने को मिल रहा है कि काम हो रहा है, काम हो रहा है।
हाँ।
काम कब होगा? जब सब मर जाएंगे तब काम होगा।
जी।
और हम देख रहे हैं किसी योजना में या किसी भी चीज़ में देखते हैं, एक महीने का भी अगर पैसा बकाया हो जाता है, धरना परना करते हैं, दुनिया भर की प्रेशर हो जाता है। हम लोगों के साथ क्या है? क्या ये नाइंसाफ़ी हो रही है? मुसलमान है इसलिए इसलिए नाइंसाफ़ी हो रही है। ये हमारे आनंद भाई हैं महाराजगंज के, ये हमारे पंडित जी हैं, ये हमारे ये कैंसर की बीमारी है, ये सब ये सब हमारे हिंदू भाई हैं। अरे हम लोग चालीस परसेंट इस योजना में हैं, तो पक्षपात क्यों हो रहा है? क्या हमारा पैसा अन्य मदों में खर्चा कर दिया जाता है?
मतलब कहीं ना कहीं सरकार की जो योजना थी, थी उसको चलाने में पूरा सहयोग किया सारे शिक्षकों ने, लेकिन आज शिक्षकों की दुर्दशा है इस सरकार में।
जी। जी।
जी।
जी, बहुत ज़्यादा दुर्दशा है बेचारे। हम सभी लोग भूखे प्यासे पड़े हुए हैं।
जी।
हम लोग अपने घर के बाहर नहीं निकल सकते, इतना बकाया उधार है।
जी।
ये हमारे आनंद भाई, ये हमारे आनंद आनंद भाई हैं, महाराजगंज से आए हुए हैं, इनसे भी पूछ लीजिए क्या क्या हालत है।
तो ये बताइए
मे, मेरा
ये हमारे।
आनंद जी।
नाम अनंत प्रताप सिंह है, मैं महाराजगंज का रहने वाला हूँ।
जी। जी।
आज चौंतीस महीने, आज हम लोग छः दिन से यहाँ लखनऊ के एको गार्डन में धरने पे बैठे हैं।
जी।
सरकार हमारी मांगे नहीं मांग रही है। हम लोग चौंतीस महीने से केंद्रांश और नौ महीने से जो उत्तर प्रदेश सरकार हमें अंशदान देती है वह नहीं दी है।
जी।
आज हमारे घर की ऐसी स्थिति हो गई है, हमारे घर घर के बच्चे भूखे हैं, बूढ़े माँ बाप का इलाज नहीं हो पा रहा है।
तो चौंतीस महीनों से किस तरह से भरण पोषण किया अपने परिवार का?
सर, हमारे कुछ शिक्षक साथी रिक्शा चलाते हैं, कुछ शिक्षक साथी भीख मांग रहे हैं। हम एक शिक्षक हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, हम अल्पसंख्यक समाज को मुख्य धारा से जोड़ने का काम करते हैं, लेकिन सरकार चाह रही है कि हम भीख मांगें। क्या मेरा यही काम रह गया कि हम भीख मांगें? इससे हमारे बच्चों के मानसिकता पे असर पड़ रहा है, हमारी मानसिकता पे असर पड़ रहा है। हमारे कुछ साथी, कुछ शिक्षक साथी आत्महत्या कर लिए हैं।
बच्चे डिमांड करते हैं जब किसी चीज़ की, जब आप नहीं दे पाते तो कैसा महसूस करते हैं?
बहुत अपने आप को अपमानित महसूस कर करते हैं और हमारे बच्चों के मानसिकता पे बुरी असर आ रही है। कितने बच्चे बीमार हो गए हैं जब उनकी डिमांड को नहीं पूरा करते हैं।
और
हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि मैं अल्पसंख्यक समाज को मुख्य धारा से जोड़ने का काम करूंगा और उन्हीं का शासन उत्तर प्रदेश में भी बीजेपी की सरकार है, लेकिन अगर उस सपने को साकार नहीं कर पा रहे हैं तो हमारा चौंतीस महीने का बकाया केंद्रांश दे दें और इस स्कीम को बंद कर दें, लेकिन किसी के जीवन को बर्बाद न करें।
जी। ठीक है।
मैं उनसे हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं कि इस योजना में चालीस परसेंट हिंदू और साठ परसेंट मुस्लिम है, भेदभाव की राजनीति न करें और कि अट्ठाईस हज़ार अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ परिवारों को बेघर होने से बचा लें और कितने बच्चों को अनाथ होने से बचा लें।
ठीक ठीक।
मैं उनसे निवेदन करता हूँ हम लोगों का केंद्रांश दे दें, हम लोगों का जीवन यापन जिससे चलता रहे।
ठीक है, ठीक है। तो जैसा कि आपने सुना होगा, चुनाव से पहले ये नारे लगते थे कि सबका साथ सबका विकास, और 40% जो बताया अभी इन्होंने कि किस तरह से हिंदू मुस्लिम दोनों शिक्षक मदरसों में पढ़ाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार भेदभाव की राजनीति कर रही है और चुनाव के समय सिर्फ लुभावने स्कीम, लुभावने वादे देती है, जिस वजह से लोग उससे प्रेरित होकर वो स्कीम चलाने में जुट जाते हैं और सरकार की मदद भी करते हैं, लेकिन सरकार जब उनको देने की बात आती है तो सरकार कहीं ना कहीं पीछे हटती नज़र आने लगती। ये बताइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मोहम्मद शरीफ है, मैं प्रतापगढ़ से हूँ, मदरसा मकतब इस्लामिया हूँ।
ये क्या हो गया आप?
मुझे कैंसर हुआ है, मैं मेरा चार साल हो गया कैंसर हुआ। इस कैंसर की वजह से मैं स्कूल डेली जाता हूँ, मैं बीमारी लेके डेली स्कूल जाता हूँ, लेकिन ये बीमारी के लिए हमने कर्ज़ भी लिया कि मेरा वेतन आज मेरा चौंतीस महीने का वेतन बाकी है, इस बे, इस बेस पे हमने कर्ज़ लिया कि मेरा वेतन आ जाएगा तो हम आपका कर्ज़ देंगे, लेकिन आज ये हाल हो गया है, मुझे जीना हराम है, कर्ज़दार मेरे घर पे छाए हुए हैं, मेरे मैं समझ लो कि मैं किस तरह ज़िंदगी जी रहा हूँ, मेरे दिल ही जान रहा है।
जी। जी बिल्कुल।
और मेरा बच्चा पढ़ रहा है, उसका ये पॉलिटेक्निक में एडमिशन कराना है, उसका पैसा नहीं हो रहा है कि उसका मैं एडमिशन करा दूँ। और मैं आज छः दिन से धरने में बैठा हूँ और ये सरकार इस तरह की आज तक हम लोगों की पूछने नहीं आए कि तुम लोग किस तरह हो, कैसे जी रहे हो इस ठंडी के मौसम में।
तो हम ये जानना चाहेंगे कितने प्रतिशत शिक्षक हैं मदरसे के उत्तर प्रदेश में
मतलब पच्चीस हज़ार पाँच सौ शिक्षक हैं उत्तर कुल।
कुल?
जी।
लेकिन अभी तक सरकार उनको जो उनका वेतनमान था वो नहीं दे पाई, सिर्फ उनसे जो योजना चलाई थी, ये जो योजना चलाई थी मदरसा शिक्षकों की, उसमें आप सभी ने सहयोग किया, लेकिन आपका सहयोग सरकार नहीं कर रही है।
नहीं दे पा रही है, सिर्फ अशासन जी।
जी।
बेशक।
ठीक है, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा कि मदरसा शिक्षकों का ये कहना है कि सरकार की जब ये योजना आई थी, उन्होंने पूरा दिलो दिमाग, पूरी जान लगाकर इस, इस योजना को सफल बनाना में सहयोग किया, लेकिन आज जब उनकी बात आई वेतनमान की तो कहीं ना कहीं तैंतीस महीने से वेतनमान रुका हुआ है। आप भी जान सकते हैं कि जब एक दिन कोई व्यक्ति कमा नहीं पाता है तो उसके परिवार कैसे चलता है। यहाँ तैंतीस महीने की बात है। किस तरह से शिक्षकों ने ये बताया कि उनको भीख तक मांगनी पड़ी, उनको रिक्शा तक चलाना पड़ा। आइए लोगों से और भी जानते हैं, कहाँ से आए हैं?
मैं अमरोहा ज़िले से आया हूँ, मेरा नाम अहमद रज़ा है और मैं इस योजना में जो है टीचर हूँ करीब अठारह साल से और पढ़ाते पढ़ाते पिछले दो साल से मैं किडनी का नेफ्रोटिक सिंड्रोम नामक बीमारी से ग्रस्त हो गया हूँ और काफ़ी कुछ छः महीने तो मैं बेड पे पड़ गया था।
जी। हम्म। हम्म। जी। तो शिक्षक है, सरकारी मदद भी लेने के लिए अप्लाई किया होगा आपने?
नहीं, अप्लाई तो नहीं किया था, जो जेवर थे बीवी के वो बेच दिए, उसके बाद फिर रिलेटिव जो थे उनसे।
मतलब किसी तरह की सुविधा नहीं मिलती है क्या शिक्षकों को, मदरसा शिक्षकों को?
नहीं, असल में ये संविदा पे है ना, सेवा नियमावली जब लागू होगी या मतलब ये है कि आपका नियमितीकरण होगा तो वो सारी सुविधाएँ मिलती हैं।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
अभी तो हम संविदा आधारित थे।
तो कितने महीने आप लोगों ने काम किए हैं अभी तक? कितने साल हो गए काम करते हुए?
अब नहीं, मुझे तो करते हुए अठारह साल हो गए।
अट्ठारह साल हो गए, तीन महीने के बाद संविदा परमानेंट हो जाती है।
हाँ हाँ, तो अब इसमें जो है क्योंकि पहले तो मिलता रहता था छः महीने में, साल भर में पैसा, लेकिन अब जो है करीब इन्होंने तीन साल से, मैं तो तीन ही कहूँगा क्योंकि अब मार्च में पूरे हो जाएंगे, तीन साल से पैसा नहीं दिया केंद्रांश का, और करीब नौ से और एक साल के बीच जो है राज्यांश को हो चुके हैं।
जी। जी। तो क्या कहेंगे सरकार को?
यही कहेंगे कि या तो इसमें अब क्योंकि हमने इस पर कर्जा लेकर के, क्योंकि लगातार पढ़ा रहे हैं और इस आस उम्मीद में कि पैसा मिलेगा वो कर्जा उतारेंगे और हमने जो है कर्जदार और बन गए, तो या तो इस स्कीम को चलाए सही तरीके से, और हम ये कहेंगे कि जितना भी हमारा बकाया है उसको दे करके भुगतान करके और इसको जो है बंद कर दीजिए।
जी। जी। ठीक है, ठीक। तो जैसा कि चुनाव से पहले सरकारें वादा करती हैं, दावा करती हैं, वादे करके वोट तो ले लेती हैं, जब देने का समय आता है तो कहीं ना कहीं मुकरती सी नज़र आती हैं। कि छः दिन हो गए हैं धरने को, लेकिन अभी तक धरने का सुध लेने कोई भी प्रशासनिक अधिकारी या सत्ताधारी पक्ष का कोई मंत्री या किसी तरह की कोई भी सुधि लेने नहीं आया है। लेकिन आज आए हुए हैं सपा के पूर्व मंत्री अनवर जी, आइए उन्हीं से जानते हैं कि किस किस तरह से साथ देगी समाजवादी पार्टी इन मदरसा शिक्षकों का और क्या मैनिफेस्टो में इनको रखेगी, क्या इनकी मांगों को सत्ता में आते ही सुनेगी। जी सर, तो ये बताएं कि क्या सत्ता में आने
क्या भीड़ पीछे आओ, भीड़ सब लोग पीछे आओ,
तो क्या सत्ता में आने के बाद समाजवादी पार्टी मदरसा शिक्षकों के बारे में सोचेगी?
पीछे आओ सब।
जैसा कि पिछले छः दिनों से धरना दे रहे हैं, लेकिन अभी तक सत्ताधारी पार्टी की तरफ से कोई भी इनकी इनकी सुध लेने नहीं आया, तो क्या कहेंगे इन लोगों के बारे में आप?
देखिए, मदरसा आधुनिकीकरण के जो शिक्षक हैं, इनकी मांगे बहुत ही जायज़ है।
जी। बिल्कुल।
जब आपके अखिलेश यादव साहब की सरकार थी, वो मुख्यमंत्री थे, तब इन्होंने उनसे ये मांग की थी कि मुझे राजांश के रूप में आप कुछ पैसे दो।
जी।
उन्होंने माना इनकी बात को और इनको तीन हज़ार रुपये महीने के महीने इन मदरसा शिक्षकों को उत्तर प्रदेश की सरकार से दिलाए। जो योगी योगी जी भी जो अब भाजपा की सरकार है नहीं बंद कर पाए, इन्होंने भी दिया है। हालांकि कुछ दिन से ये भी रोके हुए हैं, लेकिन बहुत ही आश्चर्य की बात है कि मानव संसाधन मंत्रालय से जहाँ से इनको मानदेय मिलता है, जहाँ से इनको रखा गया है, वहाँ से तैंतीस महीने से इनका कोई मानदेय नहीं दिया गया।
जी।
मानदेय बीए पास को छः हज़ार और एमए पास को बारह हज़ार।
बारह हज़ार और छः हज़ार रुपए में गुजारा नहीं हो सकता और तैंतीस महीने से ये पैसे पैसे के मोहताज हैं। इनके बच्चे भूखों मर रहे हैं, तन पे कपड़े नहीं, त्यौहार तो ये जानते नहीं कि कैसे मनाया जाता है।
बूढ़े माँ बाप के इलाज नहीं कर पा रहे।
ये अपने माँ बाप का इलाज नहीं कर पा रहे, बच्चों का इलाज नहीं कर पा रहे, अपने घर को नहीं ठीक कर पा रहे हैं, ये खाना नहीं खा पा रहे हैं। और ये अंधी गूंगी बहरी सरकारें, चाहे वो दिल्ली की मोदी की सरकार, चाहे यहाँ उत्तर प्रदेश की योगी की सरकार, कान में तेल डालकर बैठे रहे, बैठी हुई है, जुआ नहीं रेंग रही इन्हें।
हम जानना चाहेंगे समाजवादी पार्टी मदरसा शिक्षकों के लिए क्या करने वाली है?
समाजवादी पार्टी की सरकार ने अभी जब मांगा मांगा था मदरसा आधुनिकीकरण के शिक्षकों ने कि राजांश के रूप में मुझे आप दो, तो अखिलेश जी ने इन्हें तीन हज़ार रुपए दिए थे महीने में।
जी। जी।
आज अखिलेश जी से बात करने के बाद अगर हमारी सरकार समाजवादी पार्टी की सरकार आती है तो आप पहले से मैं ये ऐलान करता हूं कि पाँच हज़ार रुपए राजांश के रूप में इन शिक्षकों को हमारी उत्तर प्रदेश की सरकार देगी।
ठीक। तो जैसा कि आपने देखा, ये थे हमारे साथ पूर्व मंत्री वरिष्ठ नेता अनवर जी, जिन्होंने कहा और ये विश्वास दिलाया मदरसा शिक्षकों को कि जब भी इनकी सरकार आएगी, इससे पहले भी सरकार ने इनके कहने पे तीन हज़ार रुपये मानदेय के तौर पे दिया है इन लोगों को। देखते हैं कि क्या समाजवादी पार्टी सिर्फ वोट साधने का काम करेगी या उत्तर प्रदेश की सरकार ने जिस तरह से वादा किया था मदरसा शिक्षकों से, उसी तरह से वादा करके सिर्फ वोट की राजनीति करेगी। इसी के साथ मैं विक्रम आपसे इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार।
देखा आपने, लगातार दिनों दिन से धरना दे रहे हैं मदरसे शिक्षक। करीब छः दिन से अपने लगातार धरने पे लोग बैठे हुए हैं। इस ठंड के मौसम में लगातार ज्ञापन भी सरकार के पास जा रहा है, लेकिन कोई भी सुध उसके ऊपर लेने के लिए सरकार तैयार नहीं है। तो दूसरी ओर उन्हीं के समस्याओं को देखते हुए सपा के जो मंत्री हैं उन्होंने आकर के सुध ली और मदरसा शिक्षकों से उनसे पूछा भी, और 2019 के चुनाव में ये भी बताया कि अगर उनकी सरकार आती है तो वो अपना निर्णय जो है उनके ऊपर उनकी समस्याओं को देखते हुए ज़रूर लेंगे। तो ऐसी खबरों को देखने के लिए अगर आपने अभी तक के हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक कर लीजिएगा। जैसे कि ये आपकी राजधानी की खबर है, अन्य उत्तर प्रदेश की खबरों को प्रमुखता से प्रकाशित कराने के लिए आप हमें अपनी खबर हमारे व्हाट्सएप नंबर और ईमेल पर भी भेज सकते हैं।